Hello, welcome to competition community, Mrs Annu Roy आप सभी का छत्तीसगढ़ी के इस मोबाइल कोर्स में स्वागत करती हूँ, जिसमें हम पढ़ रहे हैं मेंस के अंतर्गत पूछे जाने वाले टॉपिक के विषय में। ठीक है, अब तक हमने देखा कि छत्तीसगढ़ साहित्य के अंतर्गत उसमें कितने प्रकार के प्रयोग जो हैं वो किए गए हैं और किस किस तरह से वह साहित्य विकास यात्रा की ओर बढ़ने लगा। आज हम देखते हैं कि छत्तीसगढ़ लोक साहित्य के विकास यात्रा के दौरान हमने पाया कि कितने प्रकार की जनश्रुतियाँ थी और आखिर लोक साहित्य का जो वर्गीकरण है वो कैसे किया गया था। तो आज के वीडियो में छत्तीसगढ़ लोक साहित्य, जनश्रुति व लोक साहित्य के वर्गीकरण के विषय में जानेंगे कि छत्तीसगढ़ का लोक साहित्य का यदि भंडार कहा जाए कि यह कितना है तो यह बहुत ही विशाल और गहरा भंडार अपने साथ लेकर चलता है। हम लोक साहित्य की बात करें तो लोक जिसका मतलब होता है किसी भी एक क्षेत्र विशेष में फैली हुई समूची जनता लोक कहलाती है। और छत्तीसगढ़ में लोक साहित्य सांस्कृतिक विरासत के रूप में हमें प्राप्त हुई है और यह एक वाचिक परंपरा यानी कि जनश्रुतियों के द्वारा कही जाने वाली परंपरा के अनुसार हमें प्राप्त होती गई है। संस्कृति का अर्थ क्या होता है? यदि हम लोक संस्कृति कहें तो आखिर इस संस्कृति का अर्थ क्या होता है? यह संस्कृति शब्द की अगर हम बात करें तो संस्कार का परिष्करण, संस्कारों का परिष्करण ही, उसका परिमार्जन करना ही, उसका अनुपालन करना ही, उनके विषयों का अनुसरण करना ही संस्कृति कहलाती है। समधन क्री, यदि हम इसका विच्छेद करें तो सम धन क्री धन कितिन प्रत्यय अगर हम कहें तो सम कृतिन प्रत्यय मतलब कि सम में क्री धातु और कितिन प्रत्यय से मिलकर बना है हमारे लिए संस्कृति। यानी कि यहाँ पर सम जो है उपसर्ग की तरह जुड़ा है और कितिन जो है प्रत्यय की तरह जुड़ा है और क्री का मतलब होता है करना। अर्थात हम कह सकते हैं कि यहाँ पर इसका शाब्दिक अर्थ होगा वृष्टि। कृषि पहले यदि सांस्कृतिक आरण्यक, ये जो भारतवर्ष की परंपरा में संस्कृति में यदि हम बात करें तो कृषि यानी कि वृष्टि यानी कि वर्षा, जिसमें कृषि से पहले व्यक्ति जो है तमाम प्रकार के कार्यों को करता है और कृषि के करते करते कृषि के पश्चात भी तमाम प्रकार के कार्यों को संपादित करता है। तो यह जो संस्कृति है इसमें अरण्य हो, वन हो, ग्राम्य हो, कृषि से जुड़ी हुई थी। बाद में धीरे धीरे यह परंपरा नागर बनी, अर्थात मूल शब्द का अर्थ को यह खोने लगी। यह भारतवर्ष का ऐसा स्थान जहाँ कृषि से संबंधित कार्य किए जाते हैं। तो ध्यान से समझने वाली बात है कि यह छत्तीसगढ़ अंचल जो धान का कटोरा कहलाती है, जहाँ कृषि से जुड़े व्यवसाय यहाँ के लोगों के जीवन का आधार है। कृषि के शुरू होने से लेकर कृषि के समाप्त होने तक ये जिन जिन परंपराओं का प्रयोग करते हैं उसी को अनुसार इसे संस्कृति के रूप से ढाला जाता था। लेकिन धीरे धीरे नागर रूप में इसका प्रयोग होते होते उस परिवेश में, उस स्थिति में उनके द्वारा गाए जाने वाले गीत, उनके द्वारा किया जाने वाला नृत्य, उसके लिए प्रयोग होने वाला संगीत, उसके लिए प्रयोग होने वाले वाद्य यंत्र, सभी के साथ में जुड़कर यह केवल एक कार्यशैली नहीं बल्कि उनका एक कल्चर यानी कि उनकी एक संस्कृति हो गई। यह साहित्य जो मुख्य तौर पर बात करें तो लोक श्रुति यानी लोगों के द्वारा कही गई और लोगों के द्वारा सुनी गई परंपरागत तरीके से पीढ़ी दर पीढ़ी प्राप्त होती गई। यह छत्तीसगढ़ की लोक संस्कृति यह कभी भी लिपियों में बांधा नहीं गया था। यह एक ऐसी साहित्यिक गतिविधियां थी जो पीढ़ी दर पीढ़ी हमें हस्तांतरित की जाती थी। जनश्रुति के माध्यम से यह हमें प्रदान की जाती थी। दूसरी पीढ़ी, पहली पीढ़ी के द्वारा मुखाग्र तरीके से सुनाई गई, यह दूसरी पीढ़ी को भी मुखाग्र रूप से जनश्रुतियों से प्राप्त होती थी। यह छत्तीसगढ़ के नहीं, किसी भी प्रांत ही, किसी भी क्षेत्र विशेष में संस्कृति की बात किया जाए तो यह संस्कृति वहाँ के रहने वाले लोगों की दिल की धड़कन होती है। किसी भी प्रकार की इसमें कोई बनावट नहीं होती, न कोई एक दिखावा होता है। इसलिए बिना किसी सजावट के, बिना किसी दिखावा के स्वाभाविक लय, मधुरता और दिल के उमंग उत्साह को प्रस्तुत करने के लिए संस्कृति का प्रयोग माना जाता है। और यह संस्कृति जनसाधारण के जीवन का आईना होती है। इसलिए जब इसे साहित्यिक तौर पर प्रस्तुत किया गया तो यह लोक साहित्य का मूल भाव माना जाता है। इसलिए लोक साहित्य को जानने से पहले लोक संस्कृति को जानना आवश्यक है।
लोक साहित्य की दृष्टि से अगर हम देखें तो इसमें बहुत ही विचित्र और नए और पुराने हर प्रकार का एक प्रभाव देखने को मिलता है। उसके रचनाकार अज्ञात हैं। आज तक किसी को नहीं पता कि फगुआ गीत आखिर लिखा तो किसने लिखा। यह हमें जनश्रुतियों से प्राप्त है और आज हम इसका प्रयोग जो है वो मुखाग्र तरीके से प्रस्तुत करते हैं। माना कि ब्रज के राधा कृष्ण को लेकर ही हम फाग के गीत गाते हैं, छत्तीसगढ़ के अंदर भी उन्हीं का अनुसरण जो है वो किया जाता है। उसके रचना काल की जो स्पष्ट रूप से ज्ञात नहीं होता है। लोक साहित्य की विद्याएं जो होती हैं वो सांप्रदायिकता से, धर्म निरपेक्षता से हर प्रकार से क्या होती हैं, दूर होती हैं। इसलिए इस लोक साहित्य में जीवन का यथार्थ, सच्चाई, अनुभव हर एक प्रभाव देखने को मिलता है। हमारी लोक संस्कृति की परंपरा यदि हम बात करें, न केवल छत्तीसगढ़ की, हिंदी साहित्य की भी बात करें तो हमारे लोक साहित्य की परंपरा दो भाग से लिखी जाती थी। एक तो होती थी हमारे लिए गद्य खंड और एक होता था हमारे लिए पद्य खंड। मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था कि हमारी साहित्यिक रचनाएं दो प्रकार से थी, गद्य और पद्य में। ठीक है, ऐसी रचनाएं जो सुर लय ताल में गाई जा सकती हैं बांधकर, उनका एक क्रम पंक्तियों और कतारों में होता है जिसमें सर्ग होते हैं, पद्य खंड कहलाते हैं। और इस पद्य खंड में काव्य की रचना की जाती है और इस काव्य को प्रबंध काव्य कहते हैं। प्रबंध जो नियमों के बंधन से बंधा हो, प्रबंध खंड काव्य और महाकाव्य। छत्तीसगढ़ के अंदर भी खंड काव्य और महाकाव्य का निर्माण जो है वो किया गया था, उसमें रचना जो है की गई थी। गद्य एक ऐसा प्रयोग होता है जहां अपनी मन की भावनाओं को लेखन के माध्यम से शैलियों में ढालकर लिखा जाता है। नाटक, कहानी, एकांकी, उपन्यास, इसका भी प्रयोग छत्तीसगढ़ के अंदर आधुनिक काल में पाया गया था। और इसी तरह छत्तीसगढ़ लोक साहित्य में कुछ ऐसी भी शैलियां हैं, हिंदी साहित्य में कुछ ऐसी शैलियां हैं जिसे हम चंपू शैली कहते हैं या हम इसे चंपू काव्य कहते हैं। और यह चंपू शैली या चंपू काव्य गद्य और पद्य के मध्य की विद्या होती है। इसे हम गद्य की तरह पढ़ भी सकते हैं तो पद्य की तरह इसे हम गा भी सकते हैं। अब बात करते हैं छत्तीसगढ़ के लोक साहित्य के वर्गीकरण की। बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में अगर मैं समझाने की कोशिश करूं तो आपको ये सारी चीज़ें छत्तीसगढ़ जीएस में मिलेंगी।
अब आप फिर कहेंगे कि जब छत्तीसगढ़ जीएस में हम पढ़ते हैं इन चीज़ों को, तो फिर छत्तीसगढ़ी भाषा में इसे पढ़ाने का सबब आखिर है क्या? वहाँ आप उसे जीएस की तरह पढ़ते हैं। मैं पहले ही वीडियो में आपको कह चुकी हूँ कि Chhattisgarhi language art and culture वाला जो टॉपिक है उसे आप वहाँ एज अ जीएस पढ़ते हैं, पर यहाँ आप उसे एक साहित्यिक तौर पर लेकर चलेंगे। तो छत्तीसगढ़ लोक साहित्य का पर्याप्त और विशाल भंडार देखने को मिलता है। यदि हम इसके अंतर्गत डूबने की कोशिश करने जाएंगे तो हम डूबते ही जाएंगे, हमें उभरने का मौका मिलेगा ही नहीं। इसलिए सांस्कृतिक परंपरा से व्याप्त ऐसी जनश्रुति जो लिपिबद्ध नहीं है, उसे साहित्यिक पीढ़ी के द्वारा एक से दूसरे को मुखाग्र तरीके से दिया गया है। लोक जीवन के स्पंदन है, उनके लोक जीवन का यथार्थ, उनके दिल की धड़कन है। इसमें किसी भी तरह की कृत्रिमता, बनावट, श्रृंगारिकता, अलंकारिकता का प्रभाव नहीं, बल्कि जो अनुभव है उसका सीधा साचा सच्चा प्रयोग जो है देखने को मिलता है। लोक साहित्य की देखा जाए तो छत्तीसगढ़ लोक साहित्य में इसमें सांप्रदायिकता से मुक्त होती है, जीवन का यथार्थ होता है, इसलिए जनसाधारण के जीवन को समझने में यह लोक साहित्य सबसे मददगार साबित होता है। कहते हैं कि छत्तीसगढ़ के इसी लोक साहित्य में से यहाँ व्याप्त लोकगीत और लोक कथाएं जो जनश्रुति से प्राप्त थी, तो आज़ादी से पहले ही डॉक्टर वेरियर एल्विन के द्वारा दो पुस्तकें छत्तीसगढ़ पर लिखी गई थी, फेक टेल्स ऑफ महाकौशल कहें या फोक टेल्स ऑफ महाकौशल कहें, जिसमें छत्तीसगढ़ की लोक कथाओं का, तथा फोक सॉन्ग्स ऑफ छत्तीसगढ़ कहें, जहां छत्तीसगढ़ के लोकगीतों का प्रभाव देखने को मिलता है। और इसी तरह देखा जाए तो छत्तीसगढ़ के लोक साहित्य का वर्गीकरण हम कहें तो छत्तीसगढ़ के लोक साहित्य को पांच वर्ग में बांटा जा सकता है। एक है हमारे लिए लोक गीत, दूसरा है लोक नृत्य, तीसरी है लोक गाथा, चौथी है लोक कथा, ठीक है, और पांचवा है लोक नाट्य, ठीक है।
ये छत्तीसगढ़ जीएस में आप बहुत ही विस्तृत तौर पर पढ़ते हैं। वहाँ आप इसे एज अ जीएस पढ़ते हैं कि कितने प्रकार के लोकगीत गाए जाते हैं, किस पर्व में गाया जाता है, किस तरह के वाद्य यंत्र बजाए जाते हैं, इन लोकगीतों को गाने वाले लोक गायक कौन-कौन हैं, लोक नृत्य क्या है, कितने प्रकार के लोक नृत्य है, ये सारी चीज़ें आप वहाँ पर पढ़ते हैं। मैं बहुत ही शॉर्ट टर्म में अगर मैं समझाऊं तो हम कह सकते हैं कि लोक साहित्य का वर्गीकरण यदि हम कहें, जो जनश्रुति है, तो लोक साहित्य के वर्गीकरण के पांच खंड माने गए। इन पांच खंडों में सभी में आपने एक चीज कॉमन पाई होगी, जो है लोक, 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 लोक और लोक। आखिर ये लोक है क्या? किसी विस्तृत क्षेत्र में फैला हुआ समूचा जन समूह कहलाता है लोक। इस लोक के द्वारा अपने मन की भावनाओं को, अनुभव को, जिसमें राग, द्वेष, प्रेम, कसक, टीस, हर प्रकार के मन के भाव है, सुर लय ताल में बांधकर जब वो कंठ से उसे उच्चारित करता है, मंत्रमुग्ध होकर जब वह उसे गाकर अपनी भावनाओं को प्रस्तुत करता है, तो वह जनसाधारण के द्वारा गाया जाने वाला लोक गीत कहलाता है। चूंकि यह गीत विरह भी है, प्रेम भी है, खुशी भी है, उन्माद भी है, हर्ष है, हर प्रकार का भाव है। उस गीत में अपनी भावनाओं को शारीरिक भाव मुद्राओं के साथ यदि वह लचक के साथ में सुर लय ताल में थिरकता हुआ प्रस्तुत कर देता है, तब वह उस व्यक्ति का लोक नृत्य बन जाता है। समाज में कुछ ऐसे चरित्र प्रधान व्यक्तित्व थे जिनके जीवन से हमें कुछ न कुछ अनुभव प्राप्त होते हैं, चाहे वो वीरता के हो, चाहे वो प्रेम के हो, चाहे धर्म और पुराणों से संबंधित हो। जो हमें दिया गया, गाकर सुनाया गया, वह हमारे लिए लोक गाथाएं कहलाती है। प्रेम प्रधान हो, वीरता से संबंधित हो या धर्म और पुराणों से संबंधित हो। लेकिन यदि मनुष्य की हम बात करें तो मनुष्य हमेशा से कल्पनाशील रहा है, हमेशा नई नई कल्पना के जाल उसके दिमाग में बनते रहे हैं। और यह एक ऐसा जो एक कथा सूत्र को, सूत्र को मोती के धागे की तरह हर एक घटनाक्रम को, चाहे वो प्रकृति पर आधारित हो, पशु पक्षी पर आधारित हो, या वो सृष्टि पर आधारित हो, या समाज पर आधारित हो, कुछ कथानक को प्रस्तुत करके अगर मुखाग्र तरीके से किसी के सामने सुनाता है, जो जनश्रुति में लेखन से पहले ही इसका जन्म माना जाता है, तो वह कहलाती है लोक कथाएं।
परंतु एक ऐसा घटनाक्रम जिसमें कल्पना भी है, जिसमें चरित्र प्रधानता भी है, यदि उसे गाते हुए नृत्य प्रदर्शन की शैली पर किसी मंच पर अभिनय कर दिया जाए, जो एक विशेष शैली में प्रस्तुत किया जाए, तब वह हमारे लिए लोकनाट्य बन जाता है। आगे समझ में? तो छत्तीसगढ़ के लोक साहित्य के पांच वर्गीकरण हैं: लोकगीत, लोक नृत्य, लोकगाथा, लोककथा और लोकनाट्य। कुछ लोकगीत लोक नृत्य की श्रेणी में भी आते हैं, जैसे सुआ नृत्य भी है, सुआ गीत भी है, ठीक है ना। कर्मा यदि हम कहें तो लोक नृत्य भी है और कर्मा एक गीत भी है। ये सारी चीज़ें आप जो हैं जीएस में पढ़ते हैं। यहाँ मैं आपको उसे थोड़े से शॉर्ट टर्म में समझाने की कोशिश करूंगी। तो लोक साहित्य का वर्गीकरण में सबसे पहले हम चलेंगे लोकगीत के बारे में, और यहाँ पर मैं इसे जीएस की तरह लेकर नहीं जाऊंगी कि जीएस की तरह लेकर जाने में थोड़ा सा हम वहाँ पर यहाँ अलग तरीके से पढ़ने की कोशिश करेंगे। हम सिर्फ इसे साहित्यिक खंड में लेकर चलेंगे, आप बिल्कुल भी इसे जीएस से कंपैरिजन करके मत पढ़िएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं छत्तीसगढ़ का लोकगीत। हिंदी में लोक शब्द अंग्रेजी के फोक शब्द से आया है, जिसका मतलब होता है जनसाधारण या सामान्य सा ऐसा वर्ग जिसके विशेष महत्व पाया जाता है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते हैं कि लोक शब्द का अर्थ होता है नगर, शहर, प्रांत में फैली हुई समूची जनता। इस जीवन शैली में समाहित गीत, यदि उसके जीवन शैली में जो भी समाया हुआ गीत है, चूँकि साधारण जनता के जीवन शैली में समाया हुआ गीत है, इसलिए इसे उनके द्वारा सुनाया जाने के कारण लोकगीत जो है वो कहा जाता है। छत्तीसगढ़ के जनजीवन में लोकगीतों की सबसे बड़ा विशाल पर्याप्त भंडार देखने को मिलता है, चाहे वो स्फुट गीतों की प्रचुरता हो, चाहे भाव प्रबलता हो, विषय की विधि नियमों के कारण लोक जीवन में यह अपना एक महत्वपूर्ण स्थान जो है बनाकर चलता है। भालचंद्र राव तैलंग छत्तीसगढ़ में एक साहित्यकार जो हिंदी साहित्य जगत के थे, उन्होंने भालचंद्र राव तैलंग का कहना है कि लोकगीत जो होता है वास्तव में अनुभव और उसके सहानुभूति का ऐसा गीत है जो लोक जीवन के रस से भरा हुआ है, जिसके अंग में, उस लोकगीत के अंग में भाव के सुगंध समाये हुए हैं। इसका बाहरी रंग में स्वर की लहर होती है, जिसमें सरल और तरल काव्य का प्रभाव देखने को मिलता है, जिसमें आंतरिक मिलन है तो विरह का दर्द भी देखने को मिलता है। नर नारी के गीत के हृदय से निकलकर कंठ में से उच्चारित होने वाला, जिसमें हृदय के सीधे सरल सरस हैं, सभी अंग इसके सौंदर्य से परिपूर्ण हैं, भाषा सरस सहज सुंदर है और कहीं न कहीं हृदय को छू लेने वाली, चिंता परक है, चित्त को आकर्षित करने वाली है, प्रवाह है, सुर लय ताल से बंधा हुआ है। तो इस गीत को ही नृत्य और संगीत में बांध कर प्रस्तुत किया जा सकता है। कुल मिलाकर कहें तो छत्तीसगढ़ में सबसे प्राचीन रूप में यदि किसी को माना जाएगा तो छत्तीसगढ़ में लोकगीतों को सर्वाधिक प्राचीन माना जाता है। इसका कारण है कि मनुष्य से यह जो कला है, जो गीत है, जन्म से जुड़ जाता है। माँ जब अपने बच्चे को लोरी सुनाती है तब वह गाकर ही अपने बच्चे को लोरी सुनाती है, क्योंकि शकुंतला वर्मा एक ऐसी साहित्यकार है, उनका कहना है कि छत्तीसगढ़ लोगों के जीवन की परंपरा जो है, यह हम कह सकते हैं कि छत्तीसगढ़ी लोक परंपरा जो छत्तीसगढ़ी में लोकगीत के माध्यम से थी, इंसानों के आदिम युग से चली आ रही परंपरा है, जिसमें हमेशा से युग के प्रभाव के छाप देखने को मिलता है। जैसे जैसे मूल्य और आवश्यकताएं बदलती गई, वैसे वैसे इसमें प्रभाव देखने को मिलता है। पीढ़ी दर पीढ़ी इसमें एक नयापन, एक ईमानदारी और बोलियों के प्रकाशित करता हुआ, संघर्ष करता हुआ आज भी चला आ रहा है। और इन लोक गीतों में हर एक विषय देखने को मिलता है। शोषण वर्ग के खिलाफ गुस्सा और शोषित वर्ग के प्रति सहानुभूति का भाव हो, प्रेम, कसक, पीड़ा, उन्माद, हर्ष, खुशी, हर प्रकार का प्रभाव उनके गीतों में देखने को मिलता है। जैसे जैसे नई पीढ़ी आने लगी, नए गीतों के माध्यम से उन पुराने गीतों को और प्रस्तुत करने की हो, जिसमें मन की छिपी हुई बातों को, सुख दुख को उन्हीं गीतों के माध्यम से प्रस्तुत किया गया। इस छत्तीसगढ़ के लोक गीतों में छत्तीसगढ़ महतारी के माटी की सुगंध है। यहाँ की प्राकृतिक परिवर्तन जो है, प्राकृतिक परिवेश है और यहाँ तक कि वातावरण जो यहाँ के हैं सभी का भाव देखने को मिलता है। वास्तविक तौर पर अगर हम कहें तो छत्तीसगढ़ के गीतों में किसी भी प्रकार का व्यक्तिगत नहीं होता। यहाँ करके छत्तीसगढ़ गीत जो हैं वो विशेष तौर पर सामूहिक अधिकांश होते हैं। यहाँ यके गीत नर पर और नारी पर, कुछ गीत जो हैं लोकगीत पुरुषों पर और कुछ लोकगीत हैं जो नारियों पर आधारित माने जाते हैं। कुछ लोकगीत ऐसे हैं जो नर और नारी दोनों पर आधारित माने जाते हैं। यही कारण है कि छत्तीसगढ़ के लोकगीतों में प्रेम, कसक, पीड़ा, सिहरन, हर्ष, मादकता, खुशी, उन्माद, राग, विराग, हर प्रकार का भाव देखने को मिलता है। छत्तीसगढ़ी लोक साहित्य की इस लोकगीत में अगर हम देखें तो जीवन की संस्कृति, सभ्यता, धार्मिक, अधार्मिक स्थितियों का पुरातन और एक प्रभाव देखने को मिलता है। और इस मौखिक तौर पर प्राप्त होने वाली छत्तीसगढ़ की प्रचलित सामूहिक भूमि में आगे अगर हम पढ़ें तो इस छत्तीसगढ़ के लोकगीतों को भी वर्गीकृत किया गया है। छत्तीसगढ़ के लोकगीतों को चाहे वह शिक्षित वर्ग हो, चाहे वो अशिक्षित वर्ग हो, यहाँ तक कि यहाँ शिक्षित के साथ अशिक्षित वर्ग भी यहाँ के लोकगीतों को गाने में हुनरमंद होता है। छत्तीसगढ़ के लोकगीतों को अलग-अलग प्रकार से बांटा जा सकता है। एक तो हम बांट सकते हैं पर्व के गीत, और इसी प्रकार हम बांट सकते हैं संस्कार के गीत, ऋतुगत गीत। ठीक है, पर्व के गीत है, संस्कार के गीत है, ऋतुगत गीत है, जातिगत गीत है, और है हमारे लिए बाल गीत। ठीक है, इन चीज़ों को आप जीएस में पढ़ते हैं। मुख्य तौर पर जीएस में आप अधिकांश तौर पर पढ़ते हैं पर्व के गीत को, है ना। लेकिन देखा जाए तो छत्तीसगढ़ के अंतर्गत जो लोकगीत हैं उन लोकगीतों में पर्व का गीत, संस्कार विषयक गीत, ऋतुगत गीत, जातिगत गीत और बाल गीत जो है वो मुख्य तौर पर पाया जाता है। सबसे पहले हम चलते हैं यहाँ पर पर्व के गीत को जानने के लिए। पर्व क्या होते हैं आप सभी को पता है कि पर्व होता है जिसे हम मनाते हैं सामूहिक रूप से। ठीक है, सामूहिक रूप से मनाया जाने वाला कि विश्व में कोई भी ऐसा समाज नहीं है जहां कभी भी कोई पर्व या त्योहार मनाया नहीं जाता। त्योहार जो तिथि के अनुसार मनाया जाता है, जिसकी तिथि निश्चित होती है, उसे त्योहार कहा जाता है, और पर्व जो सामूहिक तौर पर मनाया जाता है उसे पर्व कहा जाता है। देखा जाए तो यह समाज विश्व का कोई भी पक्ष का हो, चाहे वो अंचल पर हो, राज्य स्तर पर हो, क्योंकि यही तो भारत की सबसे बड़ी पहचान है कि भारत जो राज्यों का एक समूह है, हर राज्य में अपने विशेष पर्व और त्योहार मनाए जाते हैं। वेशभूषा, पकवान से लेकर उनकी कला और संस्कृति अलग-अलग होती है। विभिन्नता में एकता का सूत्र बताते हैं। और इस भारतवर्ष में छत्तीसगढ़ अंचल भी अपने समय में अलग-अलग पर्व और त्योहारों को मनाता है, क्योंकि उनका विश्वास, आस्था, अटूट प्रेम पर्व गीत में विशेष तौर पर देखने को मिलते हैं। यहाँ गीत के साथ कुछ नृत्य भी प्रदर्शन किए जाते हैं और यही लोकगीत लोक नृत्य की शैली में भी गिने जाने लगते हैं। देखा जाए तो पर्व के गीत में विशेष तौर पर हम गाते हैं भोजली गीत, सुआ गीत, गौरा गीत, कर्मा गीत, मड़ई, होली, डंडा, जवारा और भजन के गीत। जिसमें से अगर हम कहें तो सुआ गीत के साथ साथ नृत्य बन जाता है, कर्मा गीत के साथ साथ नृत्य बन जाता है, इसी तरह मड़ई और डंडा आपका गीत और नृत्य दोनों में आता है। लेकिन यदि हम भोजली की बात करें, गौरा गौरी की बात करें, जवारा की बात करें और भजन की बात करें, यहाँ तक कि होली की बात करें तो होली में भी मदमस्त होकर नाचा जाता है, लेकिन वहाँ पर विशेष तौर पर फाग गीत गाया जाता है। और कुल मिलाकर किसी भी पर्व और त्योहार में विशेष तौर पर गाए जाने वाले गीतों को पर्व का गीत जो है वो कहा जाता है। दूसरे आते हैं हम संस्कार के गीत। संस्कार की बात यदि हम करें तो हम कह सकते हैं कि भारतीय जनजीवन के सबसे महत्वपूर्ण अंग माना जाता है संस्कारों को। छत्तीसगढ़ जनजीवन का भी प्राण आधार माना गया संस्कार को। धर्म के प्रति अटूट आस्था विश्वास के अनुसार यहाँ संस्कार विषयक गीत भी गाए जाते हैं। जब मनुष्य किसी परिवेश में जन्म लेता है, जब वह मानव मान के गर्भ में एक ऐसी अवस्था में आता है, जब वह गर्भावस्था में माता के गर्भ में आता है, तो माँ के गर्भ में आने से लेकर मृत्यु पर्यंत तक तमाम प्रकार के संस्कारों को जो उसे संस्कृति के द्वारा विरासत में दिया गया है, अपने समाज के नियमों से बंधकर संस्कार के समय जो भी गीत प्रस्तुत करता है उसे संस्कार विषयक गीत माना जाता है। क्योंकि मनुष्य जन्म से लेकर मृत्यु तक तमाम प्रकार के संस्कारों को निष्पादित करता है, संपादित करता है, तो संस्कार विषयक गीत में देखा जाए तो जन्म के समय होने वाले संस्कार के गीत जो हैं उसमें मुख्य तौर पर सोहर का गीत गाया जाता है। सोहर मतलब के नए घर में सदस्य का आगमन, घर में नए सदस्य के आगमन से भारतीय संस्कृति में देखा जाए तो हर्षदायक, खुशी, सुख और शुभ माना जाता है। इस अवसर पर सोहर का गीत छत्तीसगढ़ के अंतर्गत गाया जाता है, जो विशेष तौर पर महिलाओं के द्वारा गाया जाता है। और जन्म के अवसर पर इस सोहर के गीत में शकून, सधौरी, व्यथा, भार पीड़ा, प्रसव, देवरानी जेठानी और मधुपीपर जैसा गीत जो है वो गाया जाता है। जब वही बच्चा अलग-अलग संस्कारों से बढ़ता हुआ एक ऐसी स्थिति में आता है जहां वह विवाह वेदी पर बैठता है, तो छत्तीसगढ़ के अंतर भी विवाह के समय गाए जाने वाले को बिहाव गीत के नाम से पुकारा जाता है। इस विवाह गीत में जो भी वह कर्म करते हैं, जैसे चुलमाटी, तेलचघी, बारात प्रस्थान, बारात स्वागत, टिकावन, भड़ौनी, भावर, विदा गीत, ये सभी विवाह के गीत गाए जाते हैं। परंतु देखा जाए तो यहाँ पर मुख्य तौर पर यह गीत भी केवल महिला पक्ष के द्वारा गाया जाता है। तो जहाँ किसी त्योहार और पर्व पर गाया गया उसे पर्व का गीत कहा गया, लेकिन संस्कारों पर गाए जाने वाले जन्म संस्कार हो चाहे विवाह संस्कार, उसे संस्कार का गीत कहा गया। ऋतुगत गीत आखिर है क्या? ऋतुगत गीत की बात की जाए तो छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ी खूबसूरती है कि यह धान का कटोरा कहलाती है। प्राकृतिक परिवेश से सराबोर यह छत्तीसगढ़ राज्य, जहाँ पर तमाम प्रकार की ऋतुओं का आगमन होता है। छह ऋतुएं बारह महीने की खूबसूरती देखने को मिलती है। जहाँ पतझड़ का वीराना है वहाँ बसंत की बयार भी है। जहाँ गर्मी का ताप है तो शीत की शीतलता भी है। जहाँ पर पतझड़ में वृक्षों के पत्तों के झड़ने से सूनापन था, पावस ऋतु में आने नए पत्तियों का प्रस्फुटन और एक हरियाली देखने को मिलती है। फसलों की लहराती हुई खेत देखने को मिलती है, पक्षियों का कलरव, झरनों का बहाव, नदियों का प्रवाह रूप देखने को मिलता है। और इसी जीवन में एक रूपता लाने के लिए, समरसता लाने के लिए ऋतुओं पर जिस तरह से श्रृंगारिकता का प्रभाव प्रकृति में देखने को मिलता है, आरंभ में जहाँ नए पत्तियां फूटती हैं, पुष्प खिलने लगते हैं, बसंत के आते ही फल लगने लगते हैं, तो ग्रीष्म अपनी एक ताप दिखाता है और वर्षा की अपनी एक छटा की बहार देखने को मिलती है। एक गुलाबी ठंड जहां सूरज की सुनहरी धूप से मन खुश होने लगता है। इन समय हर प्रकार की पावनता इसके छत्तीसगढ़ के खूबसूरती ही देखते बनती है। इसलिए ऋतुओं को मद्देनज़र रखते हुए जब इस समय गीत गाए जाते हैं, चाहे वह सावन का सवनाही गीत हो, बसंत का गीत हो, वर्षा काल में खेत में काम करते हुए कृषकों का किसानी का गीत हो, ये सारे गीत चूँकि ऋतुओं पर गाए जाते हैं इसलिए इसे ऋतुगत गीत कहा जाता है। अब आते हैं जातिगत गीत। छत्तीसगढ़ के अंतर्गत कुछ विशेष जाति निवास करती है। यह जाति अगर हम कहें तो जो कुछ विशेष जनजातियां हैं जिनके द्वारा इस गीतों को गाया जाता है, जैसे देवार है, बीरम है, आपका बांस गीत है, बसदेवा है। कुछ पंथ हैं जैसे कबीर पंथ और सतनाम पंथ हैं, उनके द्वारा ये जातियों के द्वारा गाया जाने वाला गीत है, इसलिए इसे जातिगत गीत कहा जाता है।
बच्चों के मनोरंजन के समय जब बच्चे खेलते हैं तो अपना मनोरंजन करते समय, चाहे वह खेलते समय किसी भी प्रकार के गीत को गाएं, तब बच्चों के द्वारा गाया जाने वाला गीत को बाल गीत कहा जाता है। यह बाल गीत चाहे माँ के द्वारा अपने बच्चे को सुनाए जाने वाली लोरी हो, चाहे वो फुगड़ी हो, डंडी पौहा हो, कबड्डी हो, गेड़ी हो या लड़कियों के द्वारा अटकन बटकन हो, ऐसे गीत को जब बच्चे गाते हैं तो उसे बाल गीत के नाम से पुकारा जाता है। तो इस तरह छत्तीसगढ़ के अंदर जनसाधारण समूह जनता के मन की भावनाओं को प्रस्तुत करने वाला एक ऐसा कंठ ध्वनि से उच्चारित होने वाला सुर लय ताल में बंधा हुआ, जहां छत्तीसगढ़ माटी की महक के साथ यहाँ का वास्तविक सौंदर्य, राग, द्वेष, श्रृंगार, हर प्रकार के खुशी, उन्माद, हर एक भाव को जब वह जनसाधारण मनुष्य अब गाकर सुनाने लगता है तो उसे छत्तीसगढ़ का लोकगीत कहा जाता है। इस लोकगीत के अंतर्गत पर्व गीत, संस्कार गीत, ऋतुगत गीत, जातिगत गीत और बाल गीत जो है वो गाए जाते हैं। अब इसी लोकगीत को गाने के पश्चात जब वह गाते समय नृत्य प्रदर्शन करते हैं तब वह बन जाता है छत्तीसगढ़ का लोक नृत्य। तो चलते हैं छत्तीसगढ़ के लोक नृत्य के विषय में। मैंने पहले ही कहा है कि ये जो टॉपिक है ये आपका जीएस है, मैंने इसे साहित्य के तौर पर पढ़ाया। अगर आप यही इसे जीएस में पढ़ेंगे तो जातिगत गीत में बीरम जाति के द्वारा कौन सा गीत गाया जाता है, किस प्रकार गाया जाता है, वो सब बताया जाएगा। जैसे कि यदि हम बात करें यहाँ पर बीरम गीत का, तो खाना बदोश देवार जनजाति होती है, स्त्रियों द्वारा गाया जाने वाला गीत होता है। दीपावली के समय पर यह जो है कहते हैं कि घुमक्कड़ स्वभाव के होते हैं और बीरम गीत में विभिन्न क्षेत्र के ऐतिहासिक संदर्भ होता है। ये स्त्रियां चूड़ी खनकाते हुए करुणा और हृदय विदारक जीवन को प्रस्तुत करती हैं। इसी तरह बसदेवा छत्तीसगढ़ में एक ऐसी जाति है जो देवी देवताओं से संबंधित भजन को गाती है। अपने यजमान के यहाँ जाकर चिकारा बजाकर, चिकारा एक वाद्य यंत्र होता है, उसको बजाकर अपने देवी देवताओं से संबंधित प्रयोग जो है वो करते हैं और भिक्षार्जन मतलब अपने उदर पूर्ति के लिए इसका प्रयोग करती है। ये सारी चीज़ें आपको जीएस में मिलेंगी, लेकिन मैंने सिर्फ यहाँ आपको उन चीज़ों को पृथक करके बताया है कि छत्तीसगढ़ में लोकगीत क्या है। चूँकि हम लोक साहित्य का वर्गीकरण पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर लोकगीत गाए जाते हैं, उसके अंतर्गत तमाम प्रकार के गीत हैं जो पाए जाते हैं। अब जैसे पर्व गीत में भोजली गीत कब गाया जाता है, भोजली गीत क्या होता है, जवारा क्या होता है, शारदीय नवरात्र और चैत्र नवरात्र पर जो जवारे बोए जाते हैं और माता सेवा के जो संबंधित प्रयोग वहां पर किए जाते हैं उसे जवारा गीत या भजन का गीत या जस गीत कहा जाता है। ये सब आप जीएस में पढ़ेंगे, लेकिन मैंने सिर्फ यहाँ पर इसे साहित्यिक खंड पर बताने की कोशिश की है। अब हम चलते हैं लोकगीत से निकला हुआ लोक नृत्य के बारे में।
नृत्य क्या है? नृत्य एक सजीव कला है। नृत्य एक सजीव कला है। संगीत में श्रव्य का माध्यम होता है, लेकिन दृश्य में दृश्य का, नृत्य में दृश्य का माध्यम होता है। सजीव होता है नृत्य शैली जो दृश्य के माध्यम से देखकर और श्रव्य के माध्यम से संगीत के द्वारा समझी जाती है। तो आखिर ये नृत्य क्या है? तो नृत्य एक सजीव कला है। भारतीय संगीत में यदि हम बात करेंगे तो संगीत में श्रव्य की प्रमुखता होती है, जबकि नृत्य में दृश्य की प्रमुखता होती है। भारत की कला हमेशा नृत्य शैली से परिपूर्ण रही है। अत्यंत प्राचीन और समृद्ध तौर पर देखा जाए तो भारतीय संस्कृति में हमेशा नृत्य शैली का विशेष महत्व देखने को मिलता है। चाहे वो भगवान शिव का तांडव हो, चाहे पार्वती के साथ लास्य नृत्य हो, चाहे धर्म ग्रंथ में हमें देखने को मिलती है कि यहाँ पर देवी देवताओं के साथ साथ अप्सराओं के द्वारा किए जाने वाला नृत्य का भी उल्लेख हमें जनश्रुति से प्राप्त हुआ, चाहे वो मेनका हो, रंभा हो, उर्वशी हो या हेमा हो। यह अप्सराएं थी जो नृत्य कला का स्वर्गलोक में प्रदर्शन किया करती थी। ये नर्तकियां थीं जिनके द्वारा नृत्य की शैली का प्रदर्शन किया जाता था। नृत्य एक सजीव कला है जिसमें किसी भी गीत को गाते समय जहाँ कंठ ध्वनि से उच्चारित सुर, लय, ताल और राग है, उसी नृत्य को प्रस्तुत करते हैं जब उसमें पांच प्रकार के भाव जो है वो समाहित हो जाते हैं। तो नृत्य जिसमें लोक जन जीवन के मनुष्यों के द्वारा गाए जाने वाले लोकगीत जिसमें सुर, लय, ताल, राग है, हर्ष, खुशी, उन्माद का प्रस्तुतिकरण है, अगर उसी गीत को गाते समय नृत्य शैली के कला प्रदर्शन के द्वारा अपने भाव को वो प्रदर्शित करने लगते हैं तो वही लोकगीत लोक नृत्य बन जाता है। जैसे कि मैंने अभी बताया था कि कर्मा लोकगीत है, सुआ लोकगीत है, जो कहीं न कहीं नृत्य शैली के द्वारा प्रस्तुत करके लोकगीत से लोक नृत्य में भी गिना जाता है। इसलिए किसी भी शरीर के मुद्राओं के संचालन द्वारा मन के अभावों को अभिव्यक्त करने की कला मानी जाती है। नृत्य मनुष्य के मन के भावों को अभिव्यक्त करने वाली ऐसी एक दृश्य परंपरा है जिसमें भाव को प्रस्तुत करने के लिए पांच अंगों का होना जरूरी है। तो नृत्य के अंग की बात करते हैं कि नृत्य के कितने अंग होते हैं। तो नृत्य के अंगों की चर्चा करते हैं तो नृत्य में सबसे पहले होती है मुद्रा।
ठीक है, मुद्रा जो भाव प्रस्तुत करने की होती है, जैसे हम बोलते हैं कि भगवान नटराज की किस शैली में है, तो तांडव नृत्य या किसी भी नृत्य की जो एक मुद्रा होती है उस रूप को हम मुद्रा कहते हैं। साथ में है रूप सौंदर्य का होना, किसी भी नृत्य को प्रदर्शन करते हुए, रूप नृत्य को प्रदर्शन करते हुए रूप सौंदर्य का होना जरूरी है। अगला है भाव प्रस्तुत करना। किसी भी नृत्य को प्रस्तुत करते समय जिस भाव को प्रस्तुत किया जाता है तो वह भाव प्रस्तुत होना जरूरी है। अगला है ताल एवं लय। नृत्य की सबसे महत्वपूर्ण अंग माना जाता है ताल एवं लय को, क्योंकि यदि आप किसी कंठ ध्वनि से उच्चारित भाव को गाकर प्रस्तुत कर रहे हैं लेकिन कदमों की थिरकन या उसका लय में एक बंधन है तो वह नृत्य बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है। इसे ताल एवं लय का होना जरूरी है। और अंत में आता है अभिनय का गुण। ठीक है, छत्तीसगढ़ के अंदर लोक नृत्य में अभिनय का गुण माना जाएगा और क्योंकि यह अभिनय के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, उस नर्तक के द्वारा, अभिनेता के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, इसलिए लोक नृत्य के हो चाहे किसी भी नृत्य की बात की तो नृत्य के अंग माने जाते हैं। एक है मुद्रा, दूसरा है रूप सौंदर्य, तीसरा है भाव, चौथा है ताल एवं लय और पांचवा है अभिनय। छत्तीसगढ़ हमेशा से लोक नृत्यों का घर रहा है। यहाँ की आदिम जातियाँ हमेशा से लोक नृत्य की दीवानी रही हैं, चाहे वो जन्म हो, विवाह हो, तीज त्योहार हो, मेले हो, उत्सव हो, यहाँ सर्वप्रथम पाया जाता है गीत और उसके पश्चात पाया जाता है लोक नृत्य का प्रचलन। लोकगीत को गाते समय शारीरिक भाव भंगिमाओं के द्वारा अपने मन की भावनाओं को अभिव्यक्त करने की कला, जिसमें लोकगीतों के कंठ ध्वनि से उच्चारित होने वाले भाव शारीरिक मुद्राओं के द्वारा नृत्य शैली में प्रस्तुत हो जाते हैं, तो उसे लोक नृत्य कहा जाता है। सुआ, कर्मा, डंडा, रहस, राउत, सरहुल, घसिया बाजा, पंथी, यह सब लोकगीत के साथ साथ लोक नृत्य की शैली में भी आते हैं। अब इसी को आप जीएस में पढ़ते हैं कि घसिया बाजा नृत्य क्या है, कौन सी जनजाति करती है। आप यहाँ जानते हैं कि पंथी गीत क्या है, पंथी नृत्य को कौन सी जाति करती है। इसी तरह कर्मा क्या है, कैसे वाद्य यंत्र होते हैं, वो सारा आप जीएस में पढ़ेंगे। ठीक है, अब यहाँ हमने दो चीज़ों के बारे में जाना। लोक साहित्य के वर्गीकरण में हमने जाना लोकगीत क्या है और लोक नृत्य क्या है। अब हम चलते हैं लोक गाथाओं के अंतर्गत। लोक गाथा, जैसे कि आप समझ ही गए होंगे कि लोक गाथा यानी क्या होती है।
जो हिंदी साहित्य की तरह छत्तीसगढ़ साहित्य का युग विभाजन किया गया था, तब हमने पाया था कि सबसे प्रथम गाथा युग थी जिसका समय 1000 से 1500 का माना गया था। इसलिए छत्तीसगढ़ में लोक गाथाओं का सबसे ज़्यादा पर्याप्त भंडार देखने को मिलता है। कथा क्रम में बंधे होने के कारण उनकी अपनी एक विशालता होती है, एक क्रमबद्धता के साथ साथ स्फुट गीतों की तरह प्रत्येक जन उसी के अनुसार उसे कंठस्थ नहीं कर सकता। इसलिए आवश्यकता होती है लोक गाथाकारों की, क्योंकि लोक गाथा जब लिपिबद्ध परंपरा नहीं थी तो सारी विद्याएं गाथाओं के माध्यम से गाकर सुनाई जाती थी। लोक गाथाकार किसी भी घटना को इतना कंठस्थ रखता था कि बिना किसी त्रुटि के तीन से पाँच दिन के भीतर भरी सभा में, मंच में, चौपाल में या उसे जहां उसे सुनाने के लिए स्थान दिया गया है, बिना किसी गलती के सुनाया जाता था। क्रमबद्ध तरीके से उसी भाव और उसी लय ताल में उसे गाकर सुनाया करता था, क्योंकि यह यत्र तत्र यहाँ वहाँ हर किसी के बस की बात नहीं मानी जाती थी, क्योंकि ऐसा है कि यह लोक गाथाकारों के द्वारा एक पीढ़ी से दूसरी, दूसरे से तीसरी पीढ़ी तक हस्तांतरित करती गई है। लोक गाथाएं क्या होती है? किसी चरित्र प्रधान व्यक्ति के संपूर्ण जीवन का व्याख्यान प्रस्तुत करना लोक गाथा कहलाती है। जैसे कि यदि हम देखें, जैसे कि महाभारत और रामायण महाकाव्य माना जाता है कि रामचंद्र जी के जन्म से लेकर रामचंद्र जी के निर्वाण यानी मोक्ष प्राप्ति तक का संपूर्ण ब्यौरा महाकाव्य रामायण में प्रस्तुत किया गया है। वैसे ही किसी चरित्र प्रधान व्यक्ति, महान पुरुषों के गौरव वर्णन के कारण इसे लोक गाथा कहा जाता है। गाथा छत्तीसगढ़ में यदि हम बात करें तो अपने हमेशा से यह एक ऐसी परंपरा थी जो पीढ़ी दर पीढ़ी गाकर सुनाई जाती थी, लेकिन कभी भी इन लोक गाथाओं को एक विशेष मार्ग प्रदर्शन करने वाला प्राप्त नहीं हुआ। इसलिए आज ये लोक गाथाएं कहीं न कहीं अंधकार में भटकती हुई नजर आती, क्योंकि यह एक संपूर्ण गाथा विवरण होता था जो कंठस्थ तरीके से बिना किसी त्रुटि के गाथाकारों के द्वारा प्रस्तुत किया जाता था और पीढ़ी दर पीढ़ी आज अत्याधुनिकता की परिवेश में आगे बढ़ने से कहीं न कहीं यह अंधकार में डूबी हुई नजर आती है। लेकिन कुछ विद्वानों ने इसे प्रकाश में लाने की कोशिश की है, इसलिए कुछ ही चीज़ें हैं जो गाथाओं के नाम से हमारे पास मौजूद हुई हैं। लोक गाथाओं में महान और उदात्त पात्र और चरित्र के चित्रण को लेकर करती हैं, जिसके अंतर्गत उस व्यक्ति के अलावा छत्तीसगढ़ की संस्कृति, सभ्यता, धर्म, आचार विचार, रीति रिवाज और इसके नीति नियमों का भी प्रभाव देखने को मिलता है। इसके आधार की बात कही जाए तो लोक गाथाओं में छत्तीसगढ़ी जनजीवन को अप्रत्यक्ष तौर पर प्रस्तुत किया गया है, यानी किसी चरित्र प्रधान व्यक्ति के संपूर्ण जीवन का व्याख्यान प्रस्तुत कर देना जो किसी लोक गाथाकार के द्वारा तीन से पाँच दिन के भीतर बिना किसी त्रुटि के कंठ से उच्चारित किया जाना वाला हो तो उसे लोक गाथा कही जाती है। छत्तीसगढ़ के अंतर्गत लोक गाथाओं के विशेष तौर पर तीन रूप देखने को मिलते हैं। एक रहा है हमारे लिए प्रेम प्रधान गाथाएं, ठीक है, ऐसी गाथाएं जिसे हम प्रेम प्रधान गाथा कहते हैं, यानी कि प्रेम प्रधान गाथाएं क्या हैं, जहां प्रेम तत्व की प्रधानता हो और अन्य बातें जो हैं वहां पर दूसरे रूप में हो। नायक नायिका द्वारा किए जाने वाले प्रेम के लिए संघर्ष, उसका परिणाम, उसमें नायक नायिका के अंतः मिलन और विरह का प्रमाण देखने को मिलता है। इस प्रेम प्रधान गाथाओं में प्रेम के लिए आत्मसमर्पित हो जाना, यहाँ तक कि प्रेम को प्राप्त करने के लिए संघर्ष करना, और चूंकि छत्तीसगढ़ एक ऐसा राज्य था जहाँ दैत्य, असुर, राक्षस, तंत्र मंत्र, जादू टोना का भी प्रमाण देखने को मिलता है, तो इस समय की प्रेम प्रधान गाथाओं में वही रूप देखने को मिलता है। अहिमन रानी, केवला रानी, रेवा रानी, राजा वीर सिंह की गाथाओं को प्रेम प्रधान गाथाओं का महत्व माना जाता है। इसके पश्चात अगर हम दूसरे गाथा की बात करें तो वह है हमारे लिए आपके धार्मिक व पौराणिक गाथा। धार्मिक व पौराणिक गाथा। धर्म और पुराणों से लोगों को जोड़े रखने के लिए यहाँ पर रामायण से अंतर्गत लिया गया लक्ष्मण और सीता संवाद का फुलबासन की गाथा और द्रौपदी द्वारा अपने पति अर्जुन को तीज के व्रत किए जाने के पारणा के लिए मायके पहुंचाने हेतु पंडवानी की गाथा विशेष तौर पर गाई जाती थी। वर्तमान समय में यह पंडवानी वीर रस पर आधारित, जिसका नायक भीम है और युद्ध भूमि का विशेष प्रदर्शन देखने को मिलता है, यह परिवेश और आवश्यकताओं के अनुसार आज पाया जाता है। लेकिन जब हम लोक गाथा की बात करें तो धार्मिक और पौराणिक गाथाओं में विशेष तौर पर फुलबासन की गाथा और पंडवानी की गाथा जो है वो गाई जाती है। जब मुगल काल में मुगलों का आगमन हुआ, इस मुगल के आगमन के समय छत्तीसगढ़ में कुछ वीरता से संबंधित गाथा गाई गई थी। छत्तीसगढ़ के वीर पुरुषों से, वीर महापुरुषों से संबंधित गाथा गाई गई। इसमें वीरता से संबंधित गाथा का प्रभाव देखने को मिलता है। इस वीरता से संबंधित गाथाओं में इसके जो नायक हैं, इसके जो नायक हैं, उत्साह, कार्य और वीरता का वर्णन किया गया है। कथा नायक परिस्थितियों से संघर्ष करता हुआ किस तरह विजय को प्राप्त करता है, अपनी या अपनी मन की इच्छा को पूरा करने के लिए किस तरह प्राणों का बलिदान देता है और इसी के बहुमूल्य और कुल के गौरव को बिना किसी डर के शत्रु को किस तरह हराता है, इन सब का प्रभाव जो है वो वीरताकालीन गाथाओं में देखने को मिलता है। इस गाथा में नायक के वीरता से अलौकिक शक्ति का उल्लेख सुनने को मिलता है, चाहे वो राय सिंह का पंवारा हो, चाहे वो फूल कुंवर की गाथा, देवी गाथा, कल्याण साय की गाथा या वो हमारे लिए ढोला मारू की गाथा ही क्यों ना हो। देखा जाए तो यहाँ पर जो प्रेम पर आधारित गाथाएं थी, प्रेम प्रधान गाथाएं हुई, जिसमें धर्म और पुराणों से संबंधित गाथाओं का उल्लेख था, वो धार्मिक और पौराणिक गाथाएं हुई और वीरता से संबंधित गाथाओं का उल्लेख होने से वीर गाथा कहलाई। इसके अतिरिक्त इसके अतिरिक्त देखा जाए तो छत्तीसगढ़ में कुछ अन्य गाथाएं भी जैसे नगेसर कैना, बोधरू गीत, सरबन गीत, सीताराम, लोरिक चंदा, गुआलिन, रमझन, धोबिन की गाथा, भैरव, रसालू, रजबल ठेठवार, बलि की गाथा, निर्बली की गाथा। कहीं न कहीं छत्तीसगढ़ की सभी लोक गाथाएं मुखाग्र तरीके से प्रचलित थी। इनका आज भी कोई लिखित रूप देखने को प्राप्त नहीं होता, बल्कि उनके पात्रों की क्रियाकलाप के संबंध में इतिहास भी चुप खड़ा है, क्योंकि लेखन की प्रणाली से हमें प्राप्त नहीं है, बल्कि इसमें कल्पना और सुंदर सामंजस्य देखने को मिलता है। और इस तरह छत्तीसगढ़ में किसी चरित्र प्रधान व्यक्ति के संपूर्ण जीवन का व्याख्यान प्रस्तुत करना लोक गाथा कहलाती है। और इस लोक गाथाओं को गाने का उद्देश्य है कि लोक गाथाकार के द्वारा बिना किसी त्रुटि के एक तीन से पाँच दिन के भीतर संपूर्ण गाथा को कंठबद्ध तरीके से सुनाया जाता था। बस यहाँ पर खामियां यह है कि इसे कभी भी लिपि में बांधा नहीं गया, इसलिए आज यह लोक गाथाकारों की कमी से लुप्त होने की कगार पर है। अब यहाँ हमने तीन चीज़ों के बारे में जान लिया। एक हमने जाना लोकगीत, एक हमने जाना लोक नृत्य और एक अब हमने जाना लोक गाथा के बारे में। आने वाले वीडियो में हम आपको लोक कथा क्या है, लोक नाट्य क्या है, इसको बताएंगे और इसके बाद हम चलेंगे रंगमंच की दुनिया में। अभी तो चलना शुरू किया है, अभी तो बहुत सारी चीज़ें हमें और पढ़नी है। मैं आपसे एक चीज़ हमेशा से कह रही हूँ कि इस छत्तीसगढ़ के अंतर्गत आप चीज़ों को छत्तीसगढ़ साहित्य के तौर पर पढ़ रहे हैं, इसे छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन से तुलना बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन को समझाने वाले उसके अंदरूनी चीज़ों को बताएंगे और मैं यहाँ साहित्यिक खंड को लेकर चल रही हूँ। तो बार बार इस चीज़ का ख्याल रखेंगे कि सामान्य अध्ययन से इस टॉपिक को कंपेयर करके मत पढ़िएगा, ठीक है। तो आने वाले वीडियो में लोक कथा क्या है, लोक नाट्य क्या है और यहीं से शुरुआत कैसे रंगमंच की हुई, इन सभी के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तब तक मेरे साथ यूं ही बने रहें, पढ़ते रहें, समय का सदुपयोग करें, अपना ख्याल रखें और अपने गंतव्य दिशा की ओर आगे बढ़ते रहें। मेरे सभी बच्चों को thank you so much and God bless you.